So, good evening everyone. This is Kalpak sir, and today we are going to learn, learn our sixth chapter fraction, um, page number 80 chapter fraction. Okay. तो आपने फिफ्थ स्टैंडर्ड में तो सुना ही होगा, हम्म, पर फिर से मैं रिपीट करता हूँ। फ्रैक्शन यानी होता है क्या एक्चुअली, अगर कोई चीज़ जैसे घर में अगर कोई चॉकलेट लाए, ओके, तो और चॉकलेट लाया तो उसको अगर मम्मा, अगर घर में आपका छोटा भाई है, छोटी बहन है, या फिर बड़ा भाई बड़े भाई बड़ी बहन है, तो क्या होता है कि मम्मी क्या करता है, सबको इक्वल पार्ट में डिवाइड करके देती है। अगर सपोज घर में आप चा दो जन हो तो आपको इक्वल मिलने के लिए उसको दोनों को इक्वल भाग में मतलब पार्ट्स में डिवाइड करती है चॉकलेट को। अगर आपके घर में फिर चार जन हो तो फिर आपकी मम्मी फिर चार जनों को मिलने के लिए इक्वल पार्ट में मतलब चार भागों में डिवाइड करती है, जिससे सभी को इक्वल इक्वल पार्ट्स मिले। ओके, तब आपको उसमें से कितना पार्ट्स मिलेगा, आपको मिलेगा this one. Okay, तो आपको उस रीजन में से ये चॉकलेट मिलेगा। तो फिर इसको लिखा कैसे जाता है फ्रैक्शन में, तो फ्रैक्शन देखो फ्रैक्शन में कैसे लिखा जाता है, कितने पार्ट्स है, one two three four, okay four, और उसमें से कितना मिल रहा है आपको, वन, तो इसको लिखा जाता है वन बाय फोर। ओके, क्या लिखा जाता है, वन बाय फोर, और written as one upon four भी कहा जाता है। और इसको लिखने के लिए हम लिखते हैं one dash fourth, one fourth इसे कहते हैं, वन फोर्थ इस तरह लिखा जाता है। और इसी चीज़ को कहते हैं हम fraction. That means fraction and ऐसी चीज़ है जो अगर कोई सी भी हम चीज़ों को एक मतलब मैथमेटिकल फॉर्म में लगता है, मतलब इस पार्ट में से हमें इतना पार्ट मिल रहा है, तो इस चीज़ों को मैथमेटिकल फॉर्म में लिखने के लिए जो हम, अ, जो वे यूज करते हैं उसे कहा जाता है फ्रैक्शन। ओके, मतलब वन बाय फोर। फिर अगर आपको मिल रहा, अगर इसमें से ये भी चॉकलेट मिल रहा है, ये पार्ट भी मिल रहा है, तो आपको कितना मिल रहा है, वन टू, तो यहाँ आएगा टू। और कितने में से मिल रहा है, कितने पार्ट में से मिल रहा है, वन टू थ्री फोर, मतलब फोर में से आपको टू पार्ट, पार्ट मिल रहा है। और इसको हम वर्ड में कैसे लिखेंगे आप, टू यहाँ पे डैश लिख के फोर्थ। ओके, मतलब फोर्थ में से आपको टू ये पोर्शन शेडेड है, मतलब आपको मिल रहा है। ओके, ये मतलब ये शेड है ना, तो इसलिए that's mean ये होगा टू, और कितने में से, तो इट्स होगा four, one two three four. Okay, got it. अब ये चीज़ समझ गई। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अगर आपको नहीं समझी तो आप वीडियो रिवाइज करके फिर से एक बार सुन लीजिएगा। ओके, अब अगर shaded region and unshaded region देखेंगे आप, शेडेड रीजन मतलब shaded part and unshaded part, unshaded part most important also, और काफ़ी इजी है। मैथ सबसे डिफिकल्ट है, टफ है, हार्ड है, ये दिमाग से बिल्कुल निकाल लीजिएगा। ओके, हम अब फन वे से कॉमेडी एंटरटेन करके पूरे मैथ्स को पढ़ेंगे। ओके, कोई टेंशन ना लीजिए, मैथ को एक फन वे से, मतलब आपको अगर नींद में से भी उठा गया, बेटा बताओ शेडेड पार्ट बताओ सर्कल में का, so you can be ready to be answer. Okay, so अब सर्कल निकालेंगे। आपके घर में पिज़्ज़ा आता है? बिल्कुल डेफिनेटली आप पिज़्ज़ा खाए ही होंगे होटल में, रेस्टोरेंट पे। तो पिज़्ज़ा आएँगे तो वहाँ पे आपको पार्ट्स करके दिए जाते हैं। ओके, इस तरह से। ओके, पिज़्ज़ा को तो उसमें से आप सपोज ये पोर्शन खाने वाले हो, मतलब ये इस पोर्शन को हम शेड कर रहे हैं। ओके, शेड, तो यहाँ पे शेडेड रीजन कौन सा है, मतलब शेडेड पार्ट, तो इसको शेडेड पार्ट मतलब कलर किया हुआ, कलर कौन सा किया है, वन, और किया है क्या, नहीं, वन, शेडेड पार्ट वन, कितने में से वन टू थ्री, पार्ट कितने, ऑल टोटल थ्री, तो इसको आएगा one by three. Okay, one by three shaded part. और अनशेडेड पार्ट क्या है, अनशेडेड पार्ट मतलब जो पार्ट शेड नहीं किया गया है, कितना पार्ट, वन टू, जिसको शेड नहीं किया गया, सो इसको लिखेंगे हम टू बाय थ्री, मतलब थ्री में से टू पार्ट शेडेड नहीं है और एक पार्ट शेडेड है, that's mean shaded part will be one by three and unshaded part that is two by three. Okay, got it, very easy, shaded part unshaded part. Okay, अब इसको हम न्यू, ये हो गया, ये तो मैथमेटिकल फॉर्म में हो गया, मतलब न्यूमेरिकल फॉर्म में। अब इसको कहा कैसा जाता है, मतलब इसको नाम क्या है इसका, अरे भैया आप भी जब आपके सबके नाम है तो ये भी होगा तो इसका भी नाम देंगे ना, तो इसका नाम क्या होता है, इसको कैसे लिखा जाता है इन वर्ड फॉर्म, जैसे इसका लिखेंगे वन थर्ड, तो इसको लिखा जाता है वन डैश थर्ड, थ्री है ना, थर्ड। ओके, और, और इसको कैसे लिखा जाएगा, two third. Okay, in this way we can write it. समझ गया, वन थर्ड टू थर्ड, मतलब जो लास्ट का वर्ड, लास्ट का ये होता है ना, ये थर्ड टी एच लगता है। ओके, टी एच। अब नेक्स्ट टॉपिक, अब पता है क्या, अब ये सपोज फ्रैक्शन है टू थर्ड वन थर्ड, चलो अब लिखते हैं ये फ्रैक्शन है टू बाई थ्री लिखते हैं। तो पता है इस टू बाई थ्री को हम ऐसे लिखते हैं टू थर्ड, ऐसे लिखते तो है, पर पता है ये नंबर और ये नंबर इसको भी नाम है, मतलब इनके भी नाम है। इनके नाम क्या है मैं बताता हूँ। इस, इसको कहा जाता है, ऊपर वाले को कहा जाता है न्यूमरेटर और नीचे वाले को कहा जाता है डिनोमिनेटर, डिनोमिनेटर। ओके, ये न्यूमरेटर है, ये डिनोमिनेटर है, मतलब इसे एन से रिप्रेजेंट किया जाता है, मतलब न्यूमरेटर। ये स्पेलिंग ठीक से याद रखिएगा, numerator N U M E R A T O R, this is numerator, मतलब ऊपर वाले को न्यूमरेटर कहा जाता है जो ऊपर होता है। नीचे डिनोमिनेटर थ्री, ये जो नीचे होता है उसे डिनोमिनेटर कहा जाता है। स्पेलिंग है D E N O M I N A T O R, it's called denominator. Okay, क्या कहा जाता है इसको? डिनोमिनेटर। जो लाइन के ऊपर होता है वो न्यूमरेटर, जो लाइन, इसको याद कर लो, टू, जो टू लाइन के ऊपर होता है वो न्यूमरेटर, न्यूमरेटर, जो लाइन के नीचे होता है वो डिनोमिनेटर। भैया वो नीचे है इसलिए देखो इसका कितना लंबा स्पेलिंग है, डिनोमिनेटर, ये उसके ऊपर है इसलिए छोटा स्पेलिंग न्यूमरेटर, इस टाइप से। ओके, न्यूमरेटर डिनोमिनेटर, इस टाइप के इनके नाम होते हैं। ओके, और इसके नाम कैसे लिखा जाता है वो भी हमने देखा, शेडेड पार्ट अनशेडेड पार्ट कैसा होता है वो भी देखा, उनके ऊपर वाले को क्या कहा जाता है और नीचे वाले को क्या कहा जाता है वो भी हमने देखा, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर। ओके, अब हम बढ़ते हैं आगे। अगर, अगर आपको बोला गया एक फिगर है, सपोज ये फिगर है और इनको कहा गया कि सर आप इनको वन बाय टू में डिवाइड कीजिए, वन बाय टू में यानी वन बाय टू में आपको मतलब जिसका वन पोर्शन ये शेड होना चाहिए, कितने में से, टू में से, टू में से वन पोर्शन क्या होना चाहिए, शेड होना चाहिए, शेड होना चाहिए। तो इसका मतलब इसके पहले दो हिस्से तय करना, मतलब इसमें इसको टू पार्ट्स में डिवाइड करना और कितना रीजन शेड करना है, वन। तो इसमें से कौन सा भी आप पार्ट शेड कर सकते हो। तो ये इसको हम ऐसे करेंगे, ऐसा शेड कर देना, ये हो गया आपका आंसर कंप्लीट। मतलब एक ये दिया है, कौन सी फिगर दी होगी और उन्होंने कहा होगा कि सर आप वन से वन टू को यहाँ पे इसको सेट कीजिए, तो दो पार्ट में डिवाइड कीजिए और उसमें से कितना पार्ट सेट करने बोला है, वन, तो वन पार्ट को सेट कर दीजिए। ओके, गॉट it. और एक फिगर है, सपोज और एक डायग्राम लेते हैं, सपोज एक स्क्वायर लेंगे, इसके फोर पार्ट बना, नहीं नहीं, इसको कहा गया है कि सर आपको थ्री फोर्थ करना है, मतलब इसके फोर पार्ट बनाना है, इसको फोर पार्ट में इक्वली डिवाइड करना है और उसमें से थ्री को शेड करना है। थ्री को क्या करना है, शेड करना है। तो मैं इसको फोर पार्ट में डिवाइड करूंगा, वन टू, उसके बाद थ्री फोर, मतलब one two three four, four part हो गए। चलो भाई बना लिए मैंने। अब क्या कितने नंबर बोला है, थ्री पार्ट को शेड करना है। चलो भैया ए थ्री पार्ट को शेड करते हैं, वन टू और थ्री। चलो हो गया शेड, मैंने थ्री पार्ट्स को क्या कर दिया, शेड कर लिया। तो कितने पार्ट, कितने में से कितने पार्ट बोला है उन्होंने, फोर्थ में, फोर पार्ट में से थ्री पार्ट को शेड करना है। ओके, सो ये क्वेश्चन आपको समझना है, shade the fraction and specify in each of the following. मतलब ये क्वेश्चन में अगर आपको दिया रहा कि सर इतने में से इतने शेड करना है, तो आप जो पार्ट है उनमें से उतना पार्ट शेड कर लीजिए। ओके, गॉट it. Next, अब आप, आप, आप मैंने बताया था कि अगर सपोज ऐसा नंबर हो तो उसको लिखते हैं आप, अ, थ्री और लास्ट में इसको क्या लगता है बोला टी एच, तो मतलब सेवन सेवंथ थ्री सेवंथ इस तरह। पर इसको हम ऐसे लिखते हैं, अगर कहा गया कि ये नंबर, ये वर्ड दिया गया और आपको न्यूमेरिकल फॉर्म में लिखना है, मतलब ऐसे लिखना है तो वो भी आना चाहिए, यहाँ ऐसे नंबर दिया तो नाम आना चाहिए और ऐसे लिया तो नंबर भी आना चाहिए। इसका मतलब अगर आपको गया, कहा गया कि five eleven, sorry five eleventh, five eleven, अब इसको न्यूमेरिकल फॉर्म में लिखिए, मतलब फ्रैक्शन में लिखिए। फ्रैक्शन नंबर में कैसे आएगा, पहले क्या बोला है फाइव, तो न्यूमरेटर में आएगा फाइव और डिनोमिनेटर में क्या आएगा एलेवन, टी एच तो हम लगाते हैं तो उसका ये क्या है एलेवन, तो अपॉन एलेवन मतलब फाइव बाय एलेवन। ओके, और एक एग्जांपल लेंगे। अब सपोज है सेवन नाइन्थ, सेवन नाइन, तो इसको कैसे लिखेंगे हम सेवन्थ नाइन्थ को, पहले क्या है सेवन, तो भैया न्यूमरेटर में आएगा सेवन अपॉन ये क्या है नाइन्थ, मतलब नाइन, तो ये आएगा नाइन। सो इसको हम फ्रैक्शन फॉर्म में लिख सकते हैं। अगर नाम दिया रहा तो इसको फ्रैक्शन में लिखना है तो सेवन बाय नाइन ऐसा आएगा। ओके, ये रहा। तो आप इस तरह सेकंड क्वेश्चन भी सॉल्व कर सकते हैं, write the fraction of each of the following fractional number. तो अगर ऐसे नाम दिए तो you can write in in fraction, मतलब इन न्यूमेरिकल फॉर्म, मतलब फ्रैक्शन नंबर में दिए लिख सकते हैं। उसके बाद अब आपको पहचानना है कि अगर न्यूमरेटर कौन सा है, डिनोमिनेटर कौन सा। अगर आपको दिया नंबर है फोर बाय सेवन, तो आप बताइए आप कि इसमें से न्यूमरेटर कौन सा, डिनोमिनेटर कौन सा। वेरी इजी, हमने पहले ही कहा था भैया, ये जो ऊपर होता है उसको क्या कहते हैं, न्यूमरेटर। मतलब न्यूमरेटर कौन सा है लिखेंगे कि स्पेलिंग क्या है, N U M E R. बोल बोल के देखिए, क्योंकि स्पेलिंग बड़ी है तो आपको बोल बोल के लिखना पड़ेगा तभी याद होगी। Numerator is equal to four and denominator, denominator is equal to कितना आएगा, सेवन। न्यूमरेटर क्या है, फोर। ऊपर जो ऊपर होता है ना लाइन के, उसे कहा जाता है न्यूमरेटर, जो लाइन के नीचे होता है उसे कहा जाता है डिनोमिनेटर। ओके, फिर ये क्वेश्चन भी मतलब आपको बस पहचानना है न्यूमरेटर कौन सा, डिनोमिनेटर कौन सा। ऊपर वाले को न्यूमरेटर कहा जाता है, नीचे वाले को denominator. So you can also solve this, write the numerator and denominator of each of the fraction. तो इसमें से न्यूमरेटर कौन सा है, डिनोमिनेटर कौन सा है, आप जान सकते हैं। उसके बाद अगर आपको अगर ऐसा बोला गया, अब ये दिया है और आपने ये किया कि न्यूमरेटर कौन सा और डिनोमिनेटर कौन सा, इसको पहचाना। अगर आपको न्यूमरेटर फोर है, डिनोमिनेटर सेवन है, ऐसा दिया है तो आपको फ्रैक्शन नंबर में कैसा लिखेंगे वो देखेंगे। If you have a given numerator, numerator suppose numerator लेते हैं टू और डिनोमिनेटर गिवन है, डिनोमिनेटर आपको दिया है नाइन। अब डिनोमिनेटर नाइन है, न्यूमरेटर टू है, तो इसको हम कैसे लिखेंगे, हमने पहले कहा था न्यूमरेटर क्या बोलता है भैया, न्यूमरेटर मैं जो ऊपर हूँ मुझे न्यूमरेटर करो, तो न्यूमरेटर यानी टू ऊपर आएगा बाय डिनोमिनेटर, डिनोमिनेटर होता है उसको नीचे डालो, इस सो ये आएगा nine, that's called two by nine. Okay, अगर ऐसा दिया रहा है तो इसको ऐसे कन्वर्ट करना है तो फ्रैक्शन नंबर में तो ये भी आना चाहिए, और ये ऐसा नंबर रहा तो उसमें से न्यूमरेटर कौन सा, डिनोमिनेटर कौन सा, ये भी पहचानना आना चाहिए। ओके, ये भी क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। So you can also solve numerator, which is numerator and which is denominator. Okay, so इस तरह हम, इस तरह हम देखेंगे अब एक्सरसाइज 3.1। मैं एक एक एग्जाम्पल आपको सॉल्व करके बताऊंगा, आप कर लीजिए, आपको होमवर्क रहेगा बाकी का। देखिए, शेडेड थ्री फोर्थ और थ्री और three fourth in each of the following, मतलब क्या गया आपको ये थ्री फिगर्स दिए हैं। सपोज एक फिगर ड्रॉ कर किए करते हैं, ओके, ये फिगर है, तो इस फिगर में क्या कहा है, थ्री फोर्थ, इसको ऐसे भी लिखते हैं हम थ्री फोर्थ, थ्री फोर्थ मतलब फोर पार्ट में से थ्री पार्ट क्या करना है, शेड करना है। तो सिंपल है, हमने पढ़ा है। तो चलो इसमें से थ्री पार्ट सेट करो, ये मैं इसको सेट करता हूँ वन टू और ये हो गया थ्री। चलो हो गया, मतलब फोर पार्ट में से थ्री पार्ट सेट करना है। इसी तरह आपको बी और सी सॉल्व करना है। ओके, गॉट इट। चलो next, shade part of each whole to represent the given fraction. तो अब इसमें क्या किया है, इसमें फिगर दी है और इसमें नंबर भी दिया कि कितना आपको शेड करना है। तो इसमें आपको नंबर दिया है, तो इस हिसाब से हम शेड करेंगे। चलो आप पहली फिगर देखते हैं। Question number two, shade part of each whole represent the given fraction. तो इसमें आएगा, चलो हाँ, तो ये फिगर है, तो हमें दिया है कि सर आप फोर बाय सेवन मतलब सेवन पार्ट है, सेवन पार्ट है, चेक कर लेते हैं, one two three four five six seven, seven है। तो इसमें से कितना पार्ट शेड कीजिए, फोर पार्ट शेड कीजिए। सिंपल है, इसमें से फोर पार्ट शेड कर लीजिए। चलो मैं करता हूँ वन, चलो मैं ये करता हूँ टू थ्री और इधर का ही फोर कर लिया मैंने शेड। क्या कहा था कि फोर सेवन में से फोर पार्ट शेड कर लीजिए, तो मैंने कर लिया वन टू थ्री फोर हो गया। तो वैसे ही आपको बी और सी सॉल्व करना है। यहाँ पे क्या है ट्वेल्व, ट्वेल्व में से फाइव बॉक्सेस शेड करने हैं, उसके बाद क्या है सिक्सटीन, तो ये सिक्सटीन बॉक्सेस में से नाइन बॉक्सेस शेड करने हैं। ओके, अब ये हो गया शेड करना। अब होगा उल्टा भाग, मतलब अब शेड किया है, अब पहचानना है कौन कितने पार्ट में से कितने पार्ट शेडेड है। सिंपल है। चलो अब थर्ड लेते हैं।
सकाळी संध्याकाळी.
ओके, तो इन्होंने इस फिगर में ये पार्ट शेड किया है और ये पार्ट शेड किया। वेरी इजी, हमें तो पता है भैया, इतनी इजी, अरे मैथ तो यू कर लूँगा मैं। चलो देखते हैं अब कितने पार्ट से पहले गिन लो, one two three four five six seven eight. अरे एट है, एट कहाँ जाएगा? डिनोमिनेटर। डिनोमिनेटर कहाँ है? नीचे। भैया नीचे लिख लिया मैंने एट। कितने पार्ट शेडेड है मुझे बताओ? वन टू, अरे कितना इजी है। तो अब टू पार्ट शेडेड है, ये तो कि वो कहाँ जाएगा? न्यूमरेटर में, तो ये आएगा two by eight. Okay, for which of the following figure write the fraction showing the unshaded part. Sorry, a one minute, unshaded part, हाँ तो ये हो गया शेडेड पार्ट। ओके, अब इसको कहा, अगर कहा गया कि अनशेडेड पार्ट देखो, ये कहा है शेडेड पार्ट, शेड पार्ट। तो अगर बोला गया कि अनशेडेड पार्ट मतलब जो शेड किया गया नहीं है, तो सिंपल है कि बताओ अनशेड पार्ट, अ, गिनो कितने हैं, वन, अनशेड मतलब जिसको शेड नहीं किया, कलर नहीं किया, one two three four five six, मतलब सिक्स पार्ट को शेड किया नहीं गया, कितने में से? एट में से, तो एट नीचे आएगा और सिक्स ऊपर। सो अनशेडेड पार्ट कितना आ गया ये। सो यही आपको यहाँ पे लिखना है, क्या लिखना? Unshaded part, not shaded part, मतलब जो शेड नहीं किया गया है उस वो, वो, वो आएगा न्यूमरेटर में और जितने पार्ट्स है वो आएगा डिनोमिनेटर में। तो ये भी क्वेश्चन आपको सॉल्व करना है। Next, write the fraction of each of the following fraction number. ये तो हमने देखा ही है भैया, सिंपल थ्री सेवन्थ एक ही देते हैं। चलो एग्जाम्पल, चलो ये ला-, लास्ट वाला लेते हैं, एफ। एफ में क्या है, मतलब ना आपको वर्ड्स में दिया है और वो आपको लिखना है न्यूमेरिकल फॉर्म में। सिंपल है, न्यूमरेटर में कहा जाएगा, ये नीचे जाएगा एट, मतलब क्या आएगा एट, और एट में से कितना पार्ट वन, तो वन हो गया राइट आंसर। ओके, तो ऐसा ही आपको वन बाय एट, वैसे ही आपको ये सारे चीज़ करना है। उसके बाद write the fraction number of each of the following. अब ये जो फ्रैक्शन नंबर है इसके नाम लिखना है, write the fraction number for each of the following. तो अब देखेंगे, अब अगर ऐसा नंबर रहा तो इसके नाम लिखना है, तो उसका भी एक एग्जांपल देख लेते हैं। फिफ्थ थ्री बाय टेन, चलो एफ नीचे का थ्री बाय टेन, इसको क्या लिखेंगे, इसको लिखेंगे पहले ये आएगा, इस पहले थ्री डैश ये आएगा टेंथ, थ्री टेन, तो ये हो गया। इस तरह आपको लिखना है थ्री टेन, मतलब थ्री डैश टेन, टेन तो न्यू जो डिनोमिनेटर है वो, वो आएगा लास्ट में। ओके, इसी तरह आपको ये एक्सरसाइज के भी सारे एग्जाम्पल्स आपको करने हैं। ओके, बस नाम लिखना है। उसके बाद अरे ये भी easy, write the numerator and denominator for each of the following. इसमें से न्यूमरेटर कौन सा है, डिनोमिनेटर कौन सा है, ये पहचानना है, ये भी इजी है। तो न्यूमरेटर कौन सा हमें कहा गया है कि सपोज एक एग्जांपल लेते हैं एफ लास्ट वाला five by fifty three, numerator कौन सा है, चलो new N U M E R A T O R, denominator D E N D E N O M I N A T T O R. Spelling याद रखना, गलती मत करना। न्यूमरेटर जो ऊपर होगा, न्यूमरेटर क्या बोलता है भैया मैं तो ऊपर ही रहूंगा, फिर जो ऊपर होगा वो न्यूमरेटर, जो नीचे होगा वो डिनोमिनेटर, बस हो गया। तो इस तरह आपको एक्सरसाइज सिक्स में का ये भी एग्जाम्पल करने हैं। उसके बाद अब write, write the fraction in number, आप न्यूमरेटर कौन सा है, डिनोमिनेटर कौन सा है, ये दिया है आपको अब फ्रैक्शन फॉर्म, मतलब ये दिया है, अब आपको इस तरह लिखना है, वो भी इजी है, उसका भी एग्जाम्पल देख लेते हैं। तो उसका एग्जाम्पल है एफ, कहा गया है numerator N U M E R A T O R, numerators की फीलिंग याद कीजिए, और डिनोमिनेटर, डिनोमिनेटर है 29, तो ये आएगा न्यूमरेटर 23 बाय 29, मतलब न्यूमरेटर क्या आ जाएगा ऊपर, डिनोमिनेटर जाएगा भैया नीचे, तो ऊपर आ गया न्यूमरेटर, नीचे आएगा डिनोमिनेटर, तो 23 बाय 29। ओके, तो इस तरह आपको क्वेश्चन 7 भी सॉल्व करना है। अब लास्ट में filling the blanks, easy very easy. चलो देखते हैं इसमें क्या गया कि in three thirteen by seventeen the thirteen thirteen, हाँ तो थर्टीन क्या है, सिंपल है, फिलिंग the blank. चलो इसमें का मैं लेता हूँ A, in thirteen by seventeen the dash is thirteen. बोला है कि थर्टी, इन थर्टीन बाय सेवनटीन इस नंबर में थर्टीन क्या होगा, हमें तो पता है भैया ऊपर वाला चीज क्या होता है, हाँ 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 करेक्ट, न्यूमरेटर, तो ये आएगा न्यूमरेटर, तो थर्टीन is a numerator, और नीचे वाला क्या आएगा डिनोमिनेटर। तो हमें क्या पूछा है थर्टीन, तो it's will be numerator. तो उसी तरह बी, अब ए आ गया बी, तो इसमें पूछा है फोर्टी वन नीचे है, तो नीचे ये फोर्टी वन क्या होगा वो देख लीजिएगा।
कलर सांगून दे फक्त.
ओके
खालचा का वरचा?
ओके, तो इसमें अगर नाइन बाई फोर्टी वन में अब फोर्टी वन पूछा गया तो फोर्टी वन क्या होगा? हम्म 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 अब नीचे नीचे वाला क्या होगा? यस करेक्ट, क्या होगा? डिनोमिनेटर। अब अब पूछा है कि in eighteen by forty three the denominator is, भैया ये भी पता है कि जो नीचे है वो क्या होता है? डिनोमिनेटर। तो डिनोमिनेटर क्या होगा? फोर्टी थ्री। तो इसी दौरान आप अब डी सॉल्व कीजिए। ओके, तो आपको एक्सरसाइज 6.1 में सभी मैंने एग्जांपल बताई है कैसे सॉल्व किए जाते हैं, सो आप 6.1 पूरे सॉल्व कीजिए। ओके, कुछ डाउट हो तो आप वीडियो को रिवाइज कीजिए, फिर से एक बार फिर से सुनिए। ओके, आपकी बड़ों की मदद लीजिए। ओके, आज the parents will definitely help you, और फिर भी नहीं समझा तो फिर मैं आपको हेल्प करूँगा। Okay, so thank you.
ते चांगलं.